आप सभी से कुछ शेयर करना था, कुछ समय से मैं खुद को संभाल नहीं पा रही थी ओफिस का स्ट्रेस अलग कैसे काम करूँ वहाँ, घर पर सास ससुर और हस्बंड कैसे संभाल पाऊँ सबको, कोई मुझे समझने को तयार नहीं बस टैबलेट खाखा कर परेशान थी, और एक अधूरी इच्छा, शादी के इतने सालों बाद में पता नहीं क्या हो रहा था मुझे, फैमिली डॉक्टर ने तो कह दिया, पीसी ओडी और थाइराइट से ये प्रॉब्लम हो रहे है स्ट्रेस बढ़ता ही गया, सबाल नहीं पा रही थी खुद को, एक दिन तो खयालों में निकल पड़ी, और अच्छा नक भही नाई खोमेपती का बोर्ड देखा, और फिर मानों जैसे लाइप बदल रही थी मेरी आशा की वो नई किरन मिल गई, एक नई सुबह की साथ जब वहाँ पहली बार मैंने कदम रखे, रेसेप्शन पर सही तरह से होस्पिटलेटी हुई काउंसलिंग में तो बेजिजक मेरी प्रॉब्लम मैंने शेयर की बॉडी स्कैनिंग की अनोखी टेक्निक से मुझे मेरी खामयों का पता चल रहा था जब केस लिखी जा रही थी तो मैं अपने आपको रिलेक्स मैसुस कर रही थी और जब डॉक्टर ने मुझे समझा, सुना तो मानों मेरे हर एक सवाल का जवाब उनके पास थी उनकी हर एक सला मुझे एक नई रहा दिखा रही थी अट दे लास्ट मोमेंट प्रॉपर मेडिसिन मिल गए फोन पर भी रेगुलर फॉलोग चल रहा था डॉक्टर सर की सला हॉस्पिटल की सर्विस से मैं पूरी तरह बदल गए अपना ओफिस का स्ट्रेस था और ना घर पर कोई अनबन ना ही PCOD का प्रॉब्लेम और ना ही थायराइट की परेशनी और खुशिया ही खुशिया मेरे आंगन में थे और वो भी मुस्कुराहट के साथ इट इस ओनली बिकॉज ओफ नाइक होमियोपैथी नाइक होमियोपैथी हर उम्र के लिए हर रोक के लिए होमियोपैथी उपचार हर घर के लिए बिमारी आनेक उपचार एक नाइक होमियोपैथी